नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना काल में ट्रेन का सफर तय किया है। हालांकि यह सफर पीएम मोदी ने एक पार्क में तय किया। बता दें कि पीएम मोदी पार्क का उद्घाटन करने गुजरात पहुंचे हैं। ट्रेन से लेकर इस पूरे पार्क की कई खास बातें हैं। यहाँ आरोग्य वन, न्यूट्रिशन पार्क, जंगल सफारी, 5D film समेत कई अहम मनोरंजन के केंद्र हैं। बता दें कि पार्क में इस ट्रेन के चलने के लिए 600 मीटर लंबा ट्रैक लगाया गया है। इसी ट्रैक पर न्यूट्री ट्रेन चलेगी। पीएम मोदी ने उद्घाटन के दौरान इस ट्रेन की यात्रा की। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख की कार के सामने आ गया ट्रक। झारखंड के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख बाल बाल बच गए हैं। बता दें कि गुरुवार की देर रात राजधानी रांची से जामताड़ा जाने के क्रम में उनकी तेज रफ्तार कार के सामने एक ट्रक आ गया। सामने से ट्रक को आते देख कृषि मंत्री की कार के चालक ने तत्काल ब्रेक लगाया, जिससे बड़ी दुर्घटना होने से बच गई। हालांकि कृषि मंत्री श्री पत्रलेख के सिर में चोट लगी है, उनकी उंगली में भी फ्रैक्चर हो गया है। झारखंड के खिलाड़ियों के लिए सीधी नियुक्ति 20 नवंबर तक करे आवेदन। झारखंड की hemant soren सरकार ने राज्य के खिलाड़ियों को सीधी नियुक्ति के लिए एक बार फिर अवसर प्रदान किया है। बता दें कि पिछले साल जो खिलाड़ी आवेदन देने से चूक गए थे, वो इस साल सीधी नियुक्ति के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस संबंध में खेलकूद एवं युवा कार्य निदेशालय ने राज्य के खिलाड़ियों से 20 नवंबर 2020 तक आवेदन मांगा है। बता दें कि राज्य के खिलाड़ी अधिक जानकारी के लिए विभागीय website sport dot Jharkhand dot G O V dot in पर जाकर प्राप्त कर सकते हैं। डिप्रेशन का शिकार हो गए हैं रघुवर दास बंधु तिर्की। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास डिप्रेशन का शिकार हो गए हैं। रघुवर दास और उनकी पार्टी भाजपा दोनों दिन में मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं। 10 नवंबर 2020 को इन लोगों को सच्चाई का पता चल जाएगा, ये बातें विधायक बंधु तिर्की ने कही है। बता दें कि मांडर के विधायक और बाबूलाल मरांडी के पुराने साथी बंधु तिर्की ने भाजपा और रघुवर दास पर निशाना साधते हुए बातें कही। उन्होंने कहा कि सूबे की जनता को रघुवर दास को गंभीरता से नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वह डिप्रेशन में आ गए हैं। एक नवंबर से खुलेंगे होटल, रेस्तरां व बार। राज्य सरकार ने आगामी एक नवंबर से कंटेनमेंट जोन के बाहर स्थित होटल, रेस्तरां और बार के संचालन की अनुमति दे दी है। गुरुवार को उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग ने इस संबंध में राज्य के सभी उपायुक्तों को एक चिट्ठी जारी कर जानकारी दी। बता दें कि कारोबारियों को स्वास्थ्य विभाग द्वारा 4 जून को जारी दिशा निर्देश के पालन के साथ कारोबार शुरू करने को कहा गया है। वहीं एसोसिएशन का कहना है कि कोरोना के चलते हुए लॉकडाउन से कारोबार पहले से ही चौपट है। अगर ऐसे में एक मुश्त पूरे साल का लाइसेंस फीस चुकाना पड़ा तो वे लाइसेंस रिन्यू नहीं कराने का फैसला लेने पर विवश होंगे।
पटाखों की बिक्री के लिए मोराबादी मैदान में बना क्लस्टर, 16 नवंबर तक होगी बिक्री। दीपावली और छठ पर इस बार भी गली मोहल्लों में पटाखों की बिक्री नहीं होगी। पटाखों की बिक्री के लिए क्लस्टर बनाए जाएँगे। बता दें कि अलग अलग मोहल्लों में क्लस्टर बनेंगे ताकि खुदरा विक्रेता उन्हीं क्लस्टर में दुकान लगा सके। फिलहाल मोराबादी मैदान को क्लस्टर बनाया गया है। यहाँ 1 से 16 नवंबर तक पटाखों की बिक्री की जाएगी। शहर में अन्य स्थानों पर भी क्लस्टर बनाया जा सकता है। आवेदनों की संख्या के बाद अन्य क्लस्टर बनाए जाएँगे। लोहरदगा में पुलिस टीम पर नक्सली हमला, दो जवान घायल। लोहरदगा जिला के सुदूरवर्ती नक्सल प्रभावित सेरेंगदाग थाना से महज 500 मीटर की दूरी पर शुक्रवार को दिन दहाड़े पुलिस और माओवादियों के बीच भीषण मुठभेड़ हुआ। इस दौरान माओवादियों ने आईईडी ब्लास्ट कर दिया, जिसमें दो जवान बुरी तरह से घायल हो गए हैं। बता दें कि उन्हें बेहतर इलाज के लिए राजधानी रांची लाया गया। एसडीपीओ जितेंद्र कुमार सिंह ने घटना की पुष्टि की। राज्य के जिला बार संघों का चुनाव दिसंबर तक टला। कोरोना संकट को देखते हुए राज्य के कई जिला बार संघों में होने वाले चुनाव को दिसंबर तक टाल दिया गया है। वहां का काम प्रभावित न हो, इसके लिए वर्तमान में काम करने वाली कमेटी को ही कार्य करने की अनुमति दी गई है। इसको लेकर राज्य जिला state bar council chairman Rajendra Krishna ने बार संघों को पत्र लिखा है। उन्होंने बताया कि कोरोना संकट को देखते हुए राज्य की निचली अदालत में फिजिकल की बजाय ऑनलाइन सुनवाई हो रही है। सरना धर्म कोड को लेकर विधानसभा का विशेष सत्र 15 नवंबर के पहले मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा है कि सरना धर्म कोड को लेकर विधानसभा का विशेष सत्र बुलाने का प्रस्ताव बहुत जल्द राज्यपाल को भेजा जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि सरना धर्म कोड की मांग को लेकर आज भी उनसे कई सामाजिक संगठनों और छात्र छात्राओं के प्रतिनिधिमंडल ने उनसे मुलाकात की थी। उन्होंने फोन पर राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से वार्ता किया। बहुत जल्द राज्य सरकार की ओर से विशेष सत्र आहूत करने का प्रस्ताव राज्यपाल को भेजा जाएगा और अलग झारखंड राज्य स्थापना दिवस 15 नवंबर के पहले विशेष सत्र आहूत कर सरना धर्म कोड लागू करने की मांग को लेकर विधानसभा के प्रस्ताव पारित कर केंद्र सरकार को भेजा जाएगा। मुख्यमंत्री ने दी ईद मिलाद उन नबी की शुभकामनाएँ। मुख्यमंत्री hemant soren ने झारखंड वासियों को ईद मिलाद उन नबी की शुभकामनाएँ दी है। मुख्यमंत्री ने शुक्रवार को कहा कि यह पर्व सभी को स्वस्थ और खुशहाल रखे। झारखंड में 323 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 109, बोकारो 29, देवघर 30, धनबाद 35, दुमका 4, पूर्वी सिंहभूम 31, गढ़वा 8, गिरिडीह 2, गोड्डा 13, gumla 10, Hazaribag 6, जामताड़ा 2, खूंटी 6, कोडरमा 6, लातेहार 4, पाकुड़ 1, Palamu 1, रामगढ़ 9, साहेबगंज 3, सरायकेला 2, सिमडेगा 11, पश्चिमी सिंहभूम से 1 मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख एक हजार दो सौ सतासी है, जबकि पंचानवे दो सौ आठ लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ तिरासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या इक्यासी लाख छत्तीस हजार एक सौ छियासठ है, जबकि चौहत्तर लाख तीस हजार नौ सौ ग्यारह लोग स्वस्थ हुए और एक लाख इक्कीस हजार छः सौ इक्यासी की मृत्यु हो गई।
भारत में नए केस अड़तालीस हज़ार एक सौ सत्रह मिले हैं, जबकि उनसठ हज़ार पाँच लोग स्वस्थ हुए हैं। भारत में इस समय एक्टिव केस पाँच लाख बयासी हज़ार एक सौ साठ है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस इक्यावन सौ छियानवे है। विकास एवं रोजगार सरकार की पहली प्राथमिकता मंत्री। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण मंत्री लगातार पाँचवें दिन शुक्रवार को भी dumka upchunav के महागठबंधन से झामुमो प्रत्याशी बसंत सोरेन के पक्ष में जनसंपर्क अभियान चलाकर समर्थन मांगा। मंत्री ने कहा कि चुनाव विचारधारा का युद्ध है, हमें जन विरोधी विचारधारा वाली पार्टी से लड़ना होगा और गठबंधन के उम्मीदवार बसंत सोरेन को जिताना है। उन्होंने कहा कि विकास एवं रोजगार सरकार की पहली प्राथमिकता है। मुख्यमंत्री बताया दस माह में आपने किया क्या? दीपक प्रकाश। दुमका और बेरमो उपचुनाव में एनडीए प्रत्याशी की जीत भारी मतों से सुनिश्चित है। महागठबंधन सहित पूरा विपक्ष में बौखलाहट से सूबे के मुखिया सहित मंत्री विधायक अनाप शनाप बयान दे रहे हैं। उक्त बातें राज्यसभा सांसद सह भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कही। वह शुक्रवार को प्रेस वार्ता को संबोधित कर रहे थे। कृषि कानून के विरोध में कांग्रेसियों ने खूंटी में चलाया हस्ताक्षर अभियान। केंद्र सरकार के नए कृषि कानून के विरोध में कांग्रेसियों ने शुक्रवार को शहर के बाजार टांड में हस्ताक्षर अभियान चलाया। खूंटी प्रखंड कांग्रेस अध्यक्ष सुशील सांगा तथा प्रभारी सह जिला सचिव सुयूम अंसारी के नेतृत्व में चलाए गए इस अभियान में कई कांग्रेसी सम्मिलित हुए एवं कानून के खिलाफ रोष जताया। खूंटी के लिए वरदान साबित हो रही है आकांक्षी योजना डीसी। सरकार की आकांक्षी जिला योजना खूंटी के लिए वरदान साबित हो रही है। इस योजना से जिला जल आपूर्ति, कृषि, महिला विकास सहित अन्य कार्यों को गति मिल रही है। खूंटी जिला के उपायुक्त शशि रंजन ने बताया कि इस योजना मद से अब तक पंद्रह गाँवों में पाइपलाइन जल आपूर्ति का काम कराया गया है। साथ ही बावन विद्यालयों में सोलर आधारित जल आपूर्ति की भी की जा रही है। रामगढ़ में एक हजार बयालीस लोगों का बिजली विभाग ने काटा कनेक्शन। विद्युत विभाग के प्रबंध निदेशक के निर्देश पर रामगढ़ जिला में विशेष अभियान के तहत पिछले एक सप्ताह में रामगढ़, गोला, चितरपुर, कुजू, भुरकुंडा एवं पतरातू क्षेत्रों में कुल एक हजार बयालीस बकायेदार उपभोक्ताओं का विद्युत कनेक्शन काटा गया। गोड्डा जिला में दीदी बाड़ी योजना का शुभारंभ। गोड्डा जिला के पथरगामा प्रखंड के अंतर्गत रांगाटांड़ गाँव में नीति आयोग नई दिल्ली के अभिषेक चौधरी एवं अनुमंडल पदाधिकारी रितु राय दोनों ने शुक्रवार को भी संयुक्त रूप से दीदी बाड़ी योजना का फीता काटकर उद्घाटन किया। मौके पर पंचायत के मुखिया भानु प्रकाश महतो, पंचायत राजकुमार दास, बीपीओ आदि उपस्थित थे। रांची में आज मास टेस्ट ड्राइव। रांची जिला में कोविड 19 के नियंत्रण के लिए एक बार फिर से मास टेस्ट ड्राइव चलाया जा रहा है। बता दें कि 31 अक्टूबर के जिले के शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में कुल 31 जाँच केंद्र बनाए गए हैं, जहां लोग अपना कोविड 19 जाँच करवा सकते हैं। इन सभी जाँच केंद्रों पर ट्रूनेट, आरटीपीसीआर और रैपिड एंटीजन टेस्ट की जाएगी।
वोट का ऐसा चोट करे कि भाजपा 15 साल तक चुनाव लड़ना भूल जाए, hemant soren. मुख्यमंत्री hemant soren ने शुक्रवार को मसलिया के सांपचला में आयोजित एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा कि दुमका के मतदाता वोट से ऐसा चोट करे कि भाजपा 15 साल तक चुनाव लड़ना भूल जाए। कहा कि इस उपचुनाव में झामुमो प्रत्याशी बसंत सोरेन के खिलाफ एक नहीं बल्कि तीन से चार पूर्व सीएम को उतार दिया गया है, बावजूद ये लोग हमसे पिछड़ रहे हैं। धान की फसल को 70 से 80 प्रतिशत तक क्षति की संभावना। झारखंड के कई जिलों में इन दिनों धान की खड़ी फसल में ब्राउन प्लांट हाम्पर का प्रकोप देखा जा रहा है। खासकर दुमका, देवघर, गोड्डा व रामगढ़ जिलों में कीट के प्रकोप की समस्या अधिक देखी जा रही है। बता दें कि ब्राउन प्लांट हाम्पर कीट को स्थानीय भाषा में भनभनिया और भूरा मधुआ कीट के नाम से जाना जाता है। इस धान प्रजाति की खेती में किसान रासायनिक उर्वरक, यूरिया उर्वरक का अधिक उपयोग करते हैं। इसकी वजह से खड़ी धान फसल में ब्राउन प्लांट हाम्पर कीट का प्रकोप देखने को मिल रहा है। इस कीट के आक्रमण से धान फसल को 70 से 80 प्रतिशत तक क्षति की संभावना होती है। छठ की तैयारी में तालाबों की सफाई शुरू। दुर्गा पूजा विसर्जन के बाद रांची नगर निगम ने शहर के तालाबों की सफाई लगभग पूरी कर ली है, लेकिन अभी तालाबों में बनाए गए विसर्जन कुंड को निगम ने जस का तस छोड़ दिया है, ताकि काली पूजा में इसी कुंड में लोग मूर्तियां और पूजन सामग्री विसर्जन करें। इसके अलावा निगम ने महापर्व छठ को लेकर शहर के करीब 40 तालाबों की सफाई अभी से शुरू कर दी है। कांग्रेस कृषि कानून और श्रमिक कानून के विरोध में सत्याग्रह आज। प्रदेश कांग्रेस कमेटी शनिवार को सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती एवं पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय इंदिरा गांधी के पुण्यतिथि को किसान अधिकार दिवस के रूप में आयोजित करेगी। इस दौरान प्रदेश के सभी जिला मुख्यालय पर सत्याग्रह आयोजित किया जाएगा। बता दें कि प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव के निर्देशानुसार शनिवार को केंद्र सरकार के कृषि कानून एवं श्रमिक कानून के विरोध में सभी जिला मुख्यालयों में शहीद स्थल पर सत्याग्रह किया जाएगा। सुख समृद्धि के लिए की गई लक्खी पूजा। बंग समुदाय में सुख समृद्धि की कामना के साथ शुक्रवार को कोजागरी लक्खी पूजा की गई। दुर्गा पूजा के बाद जो पहली पूर्णिमा तिथि आती है उसमें कोजागरी लक्खी पूजा करने की परंपरा है। झारखंड में दो माह बाद बीजेपी की सरकार, दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा कि दो माह बाद राज्य में भाजपा की सरकार होगी। शुक्रवार को दुमका में पत्रकारों के साथ बातचीत में दीपक प्रकाश ने कहा, उपचुनाव में सत्ताधारी दलों के पक्ष में काम कर रहे अधिकारियों की हम लोग पहचान कर रहे हैं। दो माह बाद भाजपा के सरकार में आने के बाद उन्हें काला पानी भेजेंगे।
नक्सलियों के हमले में घायल दोनों जवानों से मिले डीजीपी। झारखंड के डीजीपी एमवी राव शुक्रवार को रांची के मेडिकल अस्पताल पहुँचे। डीजीपी ने लोहरदगा जिला में नक्सलियों के हमले में घायल दोनों जवानों से बातचीत की। डीजीपी ने डॉक्टरों से भी उनकी स्थिति के बारे में जानकारी ली और बेहतर इलाज करने का निर्देश दिया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर अवश्य करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.